हेलो माय डियर फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? मैं उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, पढ़ाई बहुत अच्छी चल रही होगी। I am CA Nikesh Agrawal, आपका अपना लॉ का teacher, and this video is for the purpose of Unacademy star educator programme for the year 2024। तो बच्चों, आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, आज हम क्या पढ़ने वाले हैं इसको जानने के लिए आपको पीछे लेके चलता हूं। जब आपने 11th क्लास में एडमिशन लिया था कॉमर्स स्ट्रीम में और आपका पहला दिन था, पहली क्लास अकाउंट्स की हुई थी, जब आपके अकाउंट्स के सर या मैम ने आपको एक कॉन्सेप्ट समझाया था, बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था और पूरे अकाउंट्स में बहुत रेलेवेंट था। क्या कॉन्सेप्ट था वो, अगर याद आ गया है तो नीचे कमेंट में फटाफट से टाइप करके बताओ क्या कॉन्सेप्ट था वो। मैं याद दिलाता हूं, आपको सिखाया गया था डे वन में अकाउंट्स की थ्योरी में कि जो व्यापारी है ना वो अलग है और व्यापार अलग है, मतलब बिजनेसमैन अलग है और बिजनेस उसका अलग है। क्या कह रहा हूं, सौ रुपए डाल के निवेश करके आपने व्यापार स्टार्ट किया तो सौ रुपए भी निकालना है और प्रॉफिट भी निकालना है, तो बिजनेसमैन अलग है और बिजनेस अलग है। क्या नाम था कॉन्सेप्ट का, याद आया होगा, नीचे कमेंट में लिखा है नहीं लिखा, बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट, याद आया? बिल्कुल याद आया सर। चलो बेटा, तो आज हम CA Foundation का लॉ पढ़ने वाले हैं, वो भी Companies Act का फीचर समझने वाले हैं, जिसमें मैं आपको पहले ही समझा देना चाहता हूं, पहली क्लास समझ के समझो, कंपनी अलग है, कंपनी के लोग अलग हैं। क्या कहा मैंने, कंपनी अलग है, कंपनी के लोग अलग हैं। कॉन्सेप्ट का नाम क्या है, separate legal entity. फिर से कहो, separate legal entity. याद करने के लिए कमेंट बॉक्स में फटाफट से टाइप करो separate legal entity, ब्रैकेट में एस एल ई। चलो सर, आज इस कॉन्सेप्ट को समझते हैं और बहुत ही बढ़िया एक रियल लाइफ एग्जांपल के साथ, केस स्टडी के साथ समझाऊंगा कि इस कॉन्सेप्ट को कोर्ट कैसे इंटरप्रेट करता है। चलो सर शुरुआत करते हैं। नोट्स भी मैं पूरे कॉन्सेप्ट को समझाने के बाद जरूर आपको रीड करवा दूंगा। पहले कॉन्सेप्ट समझते हैं बेटा, हुआ क्या था। देखो यहाँ पे ना कुछ लोग हैं, क्या कहा मैंने, यहाँ पे कुछ लोग हैं। इस इंसान का नाम क्या है, सलोमैन। मेरे साथ बोलो सलोमैन। और ये, ये लोग कौन है, ये देखो, ये क्या रेप्लिकेट दिख रहा है, इसका जुड़वा दिख रहा है क्या? बिल्कुल। तो सलोमैन ने क्या किया, सलोमैन का व्यापार था, उसका खुद का बिजनेस था, उसने क्या किया, अपने बिजनेस को एक कंपनी बना के बेच दिया। क्या किया, बिजनेस को कंपनी बना के बेच दिया। तो सलोमैन ने क्या किया, कंपनी बना के बेचा, तो अब कंपनी कौन चलाएगा, अंदर लोग चाहिए ना, क्योंकि कंपनी तो आपने क्या पढ़ा है, आर्टिफिशियल लीगल पर्सन है, उसने सिर्फ कपड़े पहने हुए हैं, वो आर्टिफिशियल लीगल पर्सन होता है। तो सलोमैन यहाँ पे कंपनी बना रहा है जिसमें वो खुद चला जा रहा है, अपनी वाइफ को ले आता है, उसके चार बेटे हैं बेटा, बच्चे कितने हैं, पांच, बेटे कितने हैं, चार, बेटी कितनी है, एक।
Four son one daughter, four son one daughter, total मिला के कितना बड़ा परिवार है बेटा? एक दो तीन चार पांच छह सात, सात लोगों का परिवार है, जिसमें चार लड़के हैं, एक लड़की है वो खुद है और उसकी वाइफ है। ये कौन है? कंपनी के मेंबर्स हैं, सब्सक्राइबर्स हैं। समझ आया क्या? तो सलोमन ने क्या किया, अपना पूरा व्यापार उठा के सलोमन एंड कंपनी को बेच दिया। बिजनेस क्या किया, ट्रांसफर कर दिया, सेल कर दिया। यहाँ पे व्यापार उसने अपना बेच दिया। अब व्यापार बिका है तो क्या मिलेगा? कंसीडरेशन, पैसा मिलेगा। कुछ खरीद रहा है ना, कंपनी बन रही है, कंपनी खरीद रही है ना। क्या खरीद रही है सर? सलोमन का जो बिजनेस था वो खरीद रही है, उसकी गुडविल खरीद रही है। इतना टाइम लगता है नाम बनाने में, वो खरीद रही है। लोग पहले से जानते थे उस व्यापार को, वो गुडविल खरीद रही है, तो उसका पेमेंट देगी ना। तो उसने क्या किया, कंपनी ने पेमेंट दिया सलोमन को, कंसीडरेशन दिया। कितना दिया जरा याद कर लेते हैं। पाउंड्स में दिया था बेटा, बेटा पेमेंट 38782 पाउंड्स। अब इसको उसने टुकड़ों में बांट के दिया था। कैसे बांटा था जरा देखते हैं। बीस हजार क्या दे दिए, बीस हजार दे दिए शेयर्स, ठीक है, दस हजार दे दिए डिबेंचर्स। डिबेंचर्स क्या होता है कमेंट में बताना जरा। और जो बैलेंस था ना, बैलेंस किसमें दिया, कैश में दिया। बेटा हम सीए स्टूडेंट्स बन चुके हैं, अब हम बैलेंस निकालने के लिए भी कैलकुलेटर यूज नहीं करेंगे कि करेंगे, कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। क्या कह रहा हूं मैं, बीस हजार शेयर्स दिए, दस हजार डिबेंचर्स दिए, जो बच गया वो नगद कैश में दे दिया सलोमन एंड कंपनी ने सलोमन को दिया। समझ आया क्या? अच्छा, अब होता क्या है, कहानी आगे बढ़ती है। सब्सीक्वेंटली मतलब बाद में होता यह है कि कंपनी ना लिक्विडेशन में चले गई, मतलब कुछ ऊपर नीचे करने के कारण कंपनी का व्यापार ठप हो गया, असेट्स कम हो गई, लाइबिलिटीज ज्यादा हो गई, पैसा बचा नहीं था देने के लिए, पैसे नहीं बचे थे बेटा देने के लिए। अब इस केस में मांगने वाले आके रेडी हो गए, मेरा पैसा पहले दो, जितना पैसा बचा है पहले मैं लूंगा, पहले मैं लूंगा, पहले मैं लूंगा। उस केस में कौन-कौन आएगा मांगने के लिए? दो प्रकार के लोग आएंगे, एक है बाहर के लोग, जो बाहरी आदमी के साथ हमने डील किया है, एक वो लोग, और एक अंदर के लोग। अंदर मतलब जो अंदर अपना पैसा लगा के आए हैं, जो इनसाइडर है, जो आउटसाइडर है, बाहर के लोग आउटसाइडर, कंपनी के अंदर के लोग इनसाइडर। अब बाहर ना दो प्रकार के लोग हो सकते हैं बेटा, एक होता है सिक्योर्ड, सिक्योर्ड मतलब उसका पैसा थोड़ा सेफ है, और एक होता है अनसिक्योर्ड मतलब उसका पैसा थोड़ा अनसेफ है। क्या कहा मैंने, उसका पैसा सेफ है और उसका पैसा अनसेफ। सिक्योर्ड का पैसा सेफ है, उसको प्रायोरिटी दी जाएगी। क्या दी जाएगी? प्रायोरिटी दी जाएगी कि वो पहले पैसा ले ले, अनसिक्योर्ड बाद में पैसा ले। तो डिबेंचर्स को ना हम सिक्योर्ड मानते हैं और क्रेडिटर्स को ना हम अनसिक्योर्ड मानते हैं। क्रेडिटर्स कौन होता है? जिसको हमको पैसा देना है। लेना वाला कौन होता है? डेटर्स। देना है क्रेडिटर। तो अनसिक्योर्ड होता है क्रेडिटर और सिक्योर्ड होता है डेटर। अब भैया जो पैसा बचा है ना, ये लोग आ गए मांगने के लिए, सिक्योर्ड भी आ गया, अनसिक्योर्ड भी आ गया। सिक्योर्ड मतलब डिबेंचर वाला, डिबेंचर किसके पास था? याद करो, याद करो, याद करो, दस हजार का डिबेंचर किसके पास था? खुद सालोमान भाई साहब के पास था, याद आया? तो वो खुद भी आ गया, बाहर वाले लोग आ गए। बाहर वाले कौन? वो हमारा आ गया क्रेडिटर कि मेरा पैसा चुकाओ, मैंने माल बेचा था, मेरा पैसा चुकाओ। क्रेडिटर बोलता है हाथ खड़ा करके, सैलोमैन को ना सिक्योर्ड कैसे ट्रीट कर रहे हो? Saloman could not be treated as secured as he was the MD of the one man company. वो खुद ही मालिक था भैया उस कंपनी का, और company was mere sham and fraud, मतलब बुकिश कंपनी थी, शेल कंपनी थी, मतलब फ्रॉड बनाने के लिए। कोई इंसान अपना ही व्यापार किसी को कैसे बेचेगा, उससे सिक्योर डिबेंचर खुद ही ले रहा है वो। तो सैलोमैन यहाँ पे कुछ नहीं बोल रहा है, क्रेडिटर मुंह खोल रहा है कि भैया सैलोमैन को तुम सिक्योर ट्रीट मत करो। समझ आया क्या? कोर्ट क्या कहता है? कोर्ट बोलता है भैया सैलोमैन अलग है और सैलोमैन एंड कंपनी अलग है, क्योंकि ये कंपनी फॉर्म में है, ये कंपनी है और ये भैया आदमी है, वो आर्टिफिशियल पर्सन है और ये नेचुरल पर्सन है। समझ आया? तो होगा क्या, जीतेगा कौन? जो पैसा बच गया पहले भैया हक लेगा सिक्योर्ड, कुछ बच गया तो मिलेगा अनसिक्योर्ड को, क्रेडिटर को। समझ आया? Separate legal entity. समझ आया? पूरी कहानी समझ आई? मैं उम्मीद करता हूं आपको जरूर समझ आ गया होगा। कुछ डाउट है तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछ सकते हो। समझ आई ये पूरी कहानी क्या थी कि कंपनी अलग है, कंपनी के लोग अलग हैं। अब जरा थ्योरी से नोट्स भी देख लेते हैं कि सलोमन एंड कंपनी के से हमको समझने को क्या मिलता है कि Separate Legal Entity का कॉन्सेप्ट हमको क्या सिखाता है। पहला तो ये कि कंपनी एक यूनिक कैरेक्टर है भैया, जिसमें Separate Legal Entity उसकी सबसे बड़ी कैरेक्टरिस्टिक है। कंपनी के अंदर एक यूनिक, यूनिक कैरेक्टरिस्टिक है जो है Separate Legal Entity. ये कपड़े पहन के रखा है कंपनी ने, क्या किया, cloth with legal personality and it is a legal person in the eyes of law distinct from the members. Members अलग और कंपनी अलग, किसकी नजरों में? लॉ की नजरों में, in the eyes of law. ठीक है, कंपनी क्या कर सकती है? प्रॉपर्टी ओन कर सकती है, बैंक अकाउंट रख सकती है, लोन ले सकती है, liability इनकर कर सकती है, कॉन्ट्रैक्ट में एंटर कर सकती है, मतलब वो सब कुछ कर सकती है जो एक नेचुरल पर्सन कर सकता है, सिवाय शादी नहीं कर सकती, इसके अलावा डाइवोर्स भी नहीं ले सकती, जेल नहीं भेजी जा सकती, शपथ नहीं ले सकती और किसी लर्नेड प्रोफेशन को प्रैक्टिस नहीं कर सकती। ये पॉइंट्स आप आर्टिफिशियल लीगल पर्सन वाले कॉन्सेप्ट में समझोगे। देखो तो कंपनी क्या है, लॉ की नजरों में एक पर्सन है which is different from the subscribers to the memorandum. जो कंपनी बनाता है वो अलग और कंपनी अलग, सब्सक्राइबर्स उसको बोलते हैं जो कंपनी बना रहा होता है। ठीक है, even members can contract with the company, acquire right against it, incur liability. जिसने बनाया वो कंपनी के साथ अलग से कॉन्ट्रैक्ट कर सकता है। For the debt of company only its creditors can sue it, not the members.
डेट ऑफ कंपनी के केस में क्रेडिटर्स कंपनी को सू करेगा, मेंबर्स को सू नहीं करेगा। Capital and assets are contributed by the shareholder but the company becomes owner of capital and assets. Capital और असेट कौन ला रहा है? शेयर होल्डर ला रहा है, लेकिन ओनर कौन बन जा रहा है? कंपनी बन जा रही है। ठीक है, शेयर होल्डर जो है ना प्राइवेट या जॉइंट ओनर नहीं कहलाएंगे कंपनी की प्रॉपर्टी का। समझ आया? तो मैं उम्मीद करता हूं आपको ये कॉन्सेप्ट जरूर समझ आया होगा। तो अब CA Foundation की जर्नी में आगे बढ़ने के लिए मैं आपका मेंटोर आपकी बहुत मदद कर सकता हूं, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। मिलते हैं अगले किसी वीडियो में, till then take care, bye bye.